जी तो गाइस nikon का जो हाई एंड डीएसएलआर है nikon D850 है और उसकी प्राइस जो है वो तीन हज़ार डॉलर है। और दूसरी तरफ nikon का z6 जो है ये मिररलेस कैमरा भी है और इसकी प्राइस जो है वो पंद्रह सौ डॉलर है, यानी कि हाफ कम प्राइस है। तो गाइस यहाँ पर बहुत से फोटोग्राफर जो रिकमेंड कर रहे हैं कि आप जो है 850 के बजाय z6 को बाय करें। तो गाइस चलिए आज हम भी चेक करते हैं कि वाकई ये कैमरा जो है हाई एंड डीएसएलआर से ज़्यादा परफॉर्मेंस दे सकता है फोटोग्राफी में या नहीं। तो गाइस आज हम इसकी फोटोग्राफी का टेस्ट करेंगे फुल हार्ड सनलाइट में, Outdoor low light में, नाइट में और जो है स्टूडियो में। तो गाइस आज की वीडियो के हमारे तीन स्टेप है। पहले स्टेप में आपको बेस्ट सेटिंग में इस कैमरे की बताऊंगा, दूसरे नंबर पर मैं इसका फोटोग्राफी का टेस्ट करेंगे जहां पर जो भी मैं पिक्चर निकालूंगा उन सबका लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा और बनाकर जो मुझे सेंड कीजिएगा। अगर मुझे किसी की भी तस्वीर पसंद आएगी तो उसको मैं अपना वन क्लिक फिल्टर जो बिल्कुल फ्री में दूंगा। और गाइस तीसरे नंबर पर फोटोग्राफी के लिहाज से इस कैमरे के की फीचर जो है वो आपको बताऊंगा। तो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
चलिए पहले नंबर पर हम बात कर लेते हैं इसकी बेस्ट सेटिंग की फोटोग्राफी के लिए। तो गाइस यहाँ पर इस कैमरे के अंदर आपको यहाँ पर कोई बटन नहीं दिया गया, जो कि हमारे पास पहले बाहर बटन होते थे जिसे हम वाइट बैलेंस image quality जो है सेट कर सकते थे। यहाँ पर कोई बटन नहीं दिया गया। ऊपर स्क्रीन के ऊपर भी जस्ट आपको जो है वो सिर्फ आपकी जो है वो शटर स्पीड अपर्चर ही नजर आता है, बाकी आपको कुछ भी यहाँ पर नजर नहीं आता। तो गाइस चलिए हमें मेन्यू के अंदर से ही सारी सेटिंग जो है वो करनी पड़ती है। तो गाइस यहाँ पर आपने आई का बटन दबाना है। आई का बटन दबाने के बाद आपने यहाँ पर पोर्ट्रेट रख लेना है। गाइस यहाँ पर जब आपने इसको पोर्ट्रेट रखना है तो मैं आपको एक चीज यहाँ पर बता दूं, आपने इसकी क्लियरिटी को ज्यादा नहीं बढ़ाना। अगर आप क्लियरिटी को ज्यादा बढ़ाएंगे तो आपकी फोटो जो है वो खराब हो जाएगी। तो गाइस यहाँ पर क्वालिटी को आप फाइन रखें। यहाँ पर ये जो है आपने एस रखना है, यहाँ पर रिलीज मोड सिंगल फ्रेम पे रखना है और यहाँ पर आपने ये वाला जो है wide a auto area A F रखना है, ठीक है। तो इससे मुझे अच्छे रिजल्ट मिले। ए एफ एस यहाँ पे रखना है, एच को आपने जो है ऑटो पे या आपने रखना है हाई पे, ठीक है। इसके अलावा ये मीट्रिक मोड ये रखना है आपने, जेपीईजी क्वालिटी रखनी है और यहाँ पर वाइट बैलेंस है वो कैल्विन रखना है। तो गाइस जो जरूरी सेटिंग्स है वो सारी आपकी आई बटन से हो जाती है। यहाँ पर मेन्यू के अंदर दो तीन सेटिंग्स है जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। आपने यहाँ पर ये कैमरे वाले पे आ जाना है, ये फोटोग्राफी मेन्यू है। यहाँ पर अगर आप साइलेंट फोटोग्राफी करना चाहते हैं तो आप इसको ऑन कर ले, यहाँ पर शटर की आवाज बिल्कुल खत्म हो जाती है। तो गाइस यहाँ पर ऊपर आकर जो है वाइब्रेशन रिडक्शन जो है आपने ऑन कर लेनी है और गाइस यहाँ पर आपने फ्लिकर रिडक्शन शूटिंग जो है इसको भी ऑन कर लेना है। तो गाइस यहाँ पर जो आपने ऑटो डिस्टोर्शन कंट्रोल जो है इसको भी आपने ऑन कर लेना है।
जी तो गाइस यहाँ पर सनलाइट फोटोग्राफी टेस्ट में हमने डुअल स्पीड लाइट यूज की है। यहाँ पर एक तरफ जो है गुडॉक्स की A D six hundred B M light है और दूसरी तरफ जो है गुडॉक्स की T T six hundred flash light है। और गाइस यहाँ पर हमने गुडॉक्स का एक्स प्रो ट्रिगर यूज किया है, साथ में जो है eighty five M M one point four जो है सिग्मा का लेंस जो है वो यूज किया है। यहाँ पर दोपहर के ग्यारह से बारह बजे का टाइम है और गाइस यहाँ पर इस फोटो के अंदर जो मुझे डिटेल देखने को मिली है हाईलाइट और शेडो में, उसको मैं नाइन बाय टेन मार्क्स दूंगा। और गाइस यहाँ पर शार्पनेस मुझे कम देखने को मिली है जिसको मैं नाइन बाय टेन मार्क्स दूंगा। और गाइस जो दूसरी फोटो है यहाँ पर जो हमने पोर्ट्रेट खींच कर इसके
आई ट्रैकिंग सिस्टम को इसके ऑटो फोकस को टेस्ट करने की ट्राई की है। गाइस यहाँ पर आई ट्रैकिंग सिस्टम और ऑटो फोकस काफ़ी फास्ट हैं, काफ़ी अच्छे हैं, जिनको मैं टेन बाई टेन मार्क्स दूंगा। और गाइस इस फोटो के ऊपर जो हमने वन क्लिक फिल्टर जो है वो अप्लाई किया है और आज की जितनी भी मैंने फोटोज बनानी है और जो दो पहले मैंने आपको दिखाई हैं उनके ऊपर भी मैंने one click filter new preset जो है वो डिज़ाइन करके अप्लाई की हैं। जो लोग बाय करना चाहते हैं वो बाय कर सकते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पर है, वन क्लिक से आपकी फोटो जो है वो बहुत अच्छी बन जाएगी। और गाइस जो तीसरी फोटो है यहाँ पर मुझसे खींचने में थोड़ी गलती हुई है, फोटो जो है वो थोड़ी एक्सपोज आ गई है, लेकिन जैसे ही इस फोटो को मैंने जो है अपने फोटोशॉप में ओपन किया है, उसकी हाईलाइट शेडो कम किया है और काफ़ी अच्छी जो है वो फिर यहाँ पर मुझे डिटेल इस फोटो के अंदर मिल गई थी। इसके ऊपर सिंपल मैंने वन क्लिक फिल्टर अप्लाई किया है और गाइस इस फोटो को ओवरऑल जो है वो मैं नाइन बाय टेन मार्क्स दूंगा। गाइस यहाँ पर जो है जस्ट 45 सेकंड में मैं आपको एक बहुत ही कमाल के सॉफ्टवेयर के बारे में बताना चाहता हूँ जिसका नाम है वंडरशेयर यूनी कन्वर्टर। इसका लिंक भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया। ये एक बहुत ही मल्टीटास्किंग सॉफ्टवेयर है। तो गाइस यहाँ पर इसके अंदर काफी अच्छे अच्छे फीचर जो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर कन्वर्टर है, इसके अंदर कन्वर्टर में आप अपनी वीडियो को किसी भी साइज में छोटा या बड़ा कर सकते हैं। लाइक ये देखें आप इसको फोर के में, एच डी में, ठीक है, इसके अलावा छोटे फॉर्मेट के अंदर ये देखें सेव कर सकते हैं, जिससे आप अपनी रेजोल्यूशन कम कर सकते हैं। इसके अलावा आप वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आप कोई भी लिंक देंगे आपकी वीडियो जो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। वीडियो को कंप्रेस कर सकते हैं। अगर आपकी वीडियो एक जीबी की है, आप उसे यानी कि तीस एम बी की, चालीस एम बी की करना चाहते हैं तो आप इसे बहुत ही ईजीली, बहुत ही आसानी से यहाँ से कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा वीडियो एडिटर है, यहाँ पर आप वीडियो को एडिट कर सकते हैं, ट्रिम कर सकते हैं, इफेक्ट लगा सकते हैं, ऑडियो को एडिट कर सकते हैं। इसके अलावा जो मेन फीचर इसका ये है कि आप स्क्रीन भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। मैं अपनी सारी वीडियोस की स्क्रीन जो इसी सॉफ्टवेयर से रिकॉर्ड करता हूँ। ये वाली जो पिक्चर है ये हमने सिंपल सनलाइट में कैप्चर की है। यहाँ पर कोई भी एक्सटर्नल लाइट हमने यूज़ नहीं की। यहाँ पर सुबह के 9 बजे का टाइम है और 85 एम एम 1.4 हमने लेंस यूज़ किया है। यहाँ पर इस, हमने इस कैमरे की फेस डिटेक्शन को चेक करने की ट्राई की है। फेस डिटेक्शन जो है वो थोड़ी स्लो है, जिसको मैं नाइन बाई टेन मार्क्स दूंगा, लेकिन जो पिक्चर की क्वालिटी है, blur and bokeh, colour tone और डेप्थ ऑफ फील्ड जो है, इसको मैं टेन बाई टेन मार्क्स दूंगा। और यहाँ पर शार्पनेस हमें थोड़ी कम मिली है। इस पिक्चर का जो ट्यूटोरियल है वो भी मैंने बना दिया है और आज की फोटो जितनी भी हैं, जितनी भी मैंने बनाई हैं, उन सब के ट्यूटोरियल जो है उनका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है सेकंड चैनल पे, वहां से जाकर सब्सक्राइब कर लें और फ्री में देखें। और गाइस जो दूसरी पिक्चर है ये वाली जो ब्लैक शर्ट वाली, इसके अंदर जो है मैंने थोड़ी सी शार्पनेस बढ़ा दी थी पिक्चर स्टाइल में जाकर और जो थोड़ी क्लियरिटी बढ़ा दी थी, इस वजह से पिक्चर की क्वालिटी जो है वो थोड़ी कम हो गई। इसी वजह से मैंने आपको कैमरा सेटिंग में मना किया है कि आप जो है क्लियरिटी को ज़्यादा मत बढ़ाएं। इसका भी जो ट्यूटोरियल है वो भी मैंने बनाकर अपलोड कर दिया है, सेकंड चैनल पे जाकर सब्सक्राइब कर लें और फ्री में ट्यूटोरियल जो है वॉच करें। यहाँ पर Natural लाइट में सबसे पहले हमने पोर्ट्रेट खींचकर इस कैमरे की क्वालिटी को चेक करने की ट्राई की है। यहाँ पर 5 से 6 बजे का टाइम है, पचासी एम एम वन पॉइंट फोर जो है लेंस हमने यूज़ किया है। और गाइस यहाँ पर पिक्चर जो को निकल कर आई है, यहाँ पर मैंने ये टेस्ट किया है कि इस कैमरे की कितने एमबी की पिक्चर आती है।
तो गाइस यहाँ पर जो पिक्चर्स निकल कर आई हैं ओवरऑल जितनी भी मैंने पिक्चर खींची हैं वो तकरीबन 9 एमबी से लेकर 12 एमबी के दरमियान जो पिक्चर्स निकल कर आई हैं। जहाँ पर मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि यहाँ पर पिक्चर जो है वो तकरीबन 15 से 20 एमबी के दरमियान आएगी, लेकिन थोड़ी कम आई है, इसको मैं नाइन बाई टेन मार्क्स दूंगा। तो गाइस यहाँ पर हमने फुल फोटो खींचकर जो है इस कैमरे की कलर साइंस को टेस्ट करने की ट्राई की है। तो गाइस यहाँ पर इसकी कलर साइंस जो निकल कर आई है नेचुरल लाइट में, इसको मैं टेन बाई टेन मार्क्स दूंगा। फुल आउटस्टैंडिंग जो है इसकी कलर साइंस है नेचुरल लाइट में। और गाइस आज ही की ये जितनी भी सारी फोटोज हैं इन सबको मैंने एडोब फोटोशॉप के अंदर जो है वो एडिट किया है। अगर आप फोटोशॉप बाय करना चाहते हैं तो नंबर आपकी स्क्रीन पर है। तो ये जो तीसरी फोटो है यहाँ पर हमने थोड़ा सा आईएसओ बढ़ाकर इस कैमरे की आईएसओ रेंज को टेस्ट करने की ट्राई की है। तो गाइस यहाँ पर आईएसओ बढ़ा हुआ था, फिर भी हमें जब हमने इस, इस पिक्चर को जूम किया है तो हमें कोई भी ग्रेन्स जो है वो देखने को नहीं मिले। मतलब हम कह सकते हैं कि ये कैमरे की आईएसओ रेंज है वो काफ़ी अच्छी है, जिसको मैं टेन ओवर टेन मार्क्स दूंगा। और अगर फोटोशॉप अगर आप बाय करना चाहते हैं तो नंबर आपकी स्क्रीन पर है। आज की सारी फोटोज को मैंने एडोब फोटोशॉप में एडिट किया है। यहाँ पर जो है फुल low light है, तकरीबन शाम के सात बजे का टाइम है। यहाँ पर जो हमने low light टेस्ट के लिए एक जो लाइट यूज़ की है, A D six hundred B M light use की है। तो गाइस यहाँ पर हमने देखना ये था कि इस कैमरे के low light में ग्रेन्स कितने का आते हैं पिक्चर के अंदर। तो गाइस यहाँ पर जो ग्रेन्स ना होने के बराबर हैं, जैसे मैंने काफ़ी जूम करके टेस्ट किया है तो यहाँ पर ग्रेन्स कवरेज को इसके मैं नाइन ओवर टेन मार्क्स दूंगा। ये जो अगली फोटो है यहाँ पर तकरीबन शाम के आठ बजे का टाइम है, तकरीबन सात से साढ़े सात का, यानी कि फुल low light है। यहाँ पर हमने कोई एक्सटर्नल लाइट भी यूज़ नहीं की और यहाँ पर जो है मुझे क्वालिटी काफ़ी जो है वो कम देखने को मिली है इस पिक्चर के अंदर। कलर टोन जो है वो एट बाय टेन मिली है, बाकी ओवरऑल क्वालिटी जो है वो काफ़ी कम देखने को मिली है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि low light में आप जो है flash लाइट के साथ ही इस कैमरे से शूट करें, विदाउट flash लाइट जो है इसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है। जी तो गाइस यहाँ पर फुल नाइट फोटोग्राफी टेस्ट के अंदर हमने इस कैमरे के लाइव व्यू मोड को टेस्ट करने की ट्राई की है और यहाँ पर साथ ही साथ टच स्क्रीन फोकस को टेस्ट करने की ट्राई की है। तो गाइस यहाँ पर जो लाइव स्क्रीन मोड है इसको मैं नाइन ओवर टेन मार्क्स दूंगा। इसके अलावा जो टच स्क्रीन फोकस है उसको भी मैं नाइन ओवर टेन मार्क्स दूंगा, क्योंकि यहाँ पर जितनी भी मैंने लाइव फोटोग्राफी की है वहां पर मुझे जो है कैमरे की जो फोटो देखने को मिली है वो हल्की सी शेक देखने को मिली है। इसी वजह से इन दोनों चीज़ों को मैं नाइन ओवर टेन जो है वो आपको मार्क्स दूंगा। बाकी ओवरऑल नाइट फोटोग्राफी बहुत ही अच्छी है।
तो गाइस यहाँ पर जो है मैं इंडोर स्टूडियो टेस्ट के अंदर इस कैमरे से फोटोग्राफी करना चाह रहा था, लेकिन बदकिस्मती से हमारी जो है फोटोग्राफी यहाँ पर नहीं हो सकी। उसका, उसकी मेन वजह यह है कि यहाँ पर ये देखिए इस कैमरे का जो व्यू फाइंडर है उसके अंदर आपको जो है नज़र नहीं आ रहा, ठीक है। इस टाइम जो है आपको पता है स्टूडियो के अंदर सेटिंग ये वाली रखी जाती है एफ नाइन और जो है एक सौ पच्चीस शटर स्पीड रखी जाती है, लेकिन यहाँ पर ये देखें क्लिक नहीं हो पा रहा। ये हमारे पास डी एस एल आर है और वही इसके ऊपर हमने ट्रिगर लगाया हुआ है और वही हमने सेटिंग रखी हुई है, ठीक है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर इसके व्यू फाइंडर के अंदर सब कुछ नज़र आ रहा है और यहाँ पर ये देखें ये पूरी तस्वीर व्यू फाइंडर के अंदर नज़र आ रही है। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो हमारा क्लिक इजीली हो रहा है। होने की मेन वजह जो है मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ गाइस, क्योंकि ये वाली जो है ये ऑटो लाइट है, इसके ऊपर आप मैनुअल ओपेसिटी जो है वो सेट नहीं कर सकते।
आपकी ये मिररलेस के साथ ये लाइट्स यूज़ नहीं हो सकती, क्योंकि मिररलेस चाहता है आपकी मैनुअल लाइट हो, तो आपको मैनुअल लाइट चाहिए ये वाली, जिसके अंदर आप ओपेसिटी जो है वो कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर आप जैसे मैं ओपेसिटी कम या ज़्यादा कर सकता हूँ इस लाइट के अंदर, तो ये वाली जो लाइट है इसके साथ जो आप मिररलेस से क्लिक कर सकते हैं। जब आप इसकी 128 पे करेंगे तो लाइट फुल लो हो जाएगी, और जब आप अपने कैमरे पर आएंगे, लाइक अगर आप समझिए कि ये वाला जो है आपका मिररलेस कैमरा, तो आप इसके अंदर एफ कम कर लेंगे। जब एफ कम कर लेंगे तो उसका जो है आपको पता है उसके अंदर इलेक्ट्रॉनिक व्यू फाइंडर होता है, तो वो आपकी तस्वीर जो है बिल्कुल ठीक क्लिक करेगा, ठीक है। तो ये जो है प्रॉब्लम है, इस वजह से ये इस कैमरे की प्रॉब्लम नहीं है, ये मेरी लाइट्स की बेसिकली प्रॉब्लम है। लेकिन ये है कि जो पुरानी लाइट्स वाले हैं, जिनके पास ये वाली लाइट्स हैं, ऑटो लाइट्स हैं, उनके लिए मिररलेस जो है उनके लिए स्टूडियो में शूट करना बहुत मुश्किल है। तो आप जो है नई लाइट्स से, बल्कि आजकल आई सारी मैनुअल रही हैं, तो मैनुअल लाइट से आप बहुत अच्छे क्लिक कर सकते हैं।
ये तो गाइस चलिए तीसरे नंबर पर बात कर लेते हैं इस कैमरे के की फीचर की। तो गाइस यहाँ पर जो है 24 मेगापिक्सल का फुल फ्रेम कैमरा है, यहाँ पर ये मिररलेस बॉडी है और गाइस इसके अंदर डीजी सिक्स जो है प्रोसेसर यूज किया गया है। यहाँ पर इसके अंदर 273 आपको ऑटो फोकस पॉइंट दिए गए हैं। इसकी जो कंटिन्यूस शूटिंग स्पीड है वो 12 एफपीएस है। और गाइस यहाँ पर आपको जो स्क्रीन है वो टिल्ट स्क्रीन दी गई है और गाइस यहाँ पर ये टच स्क्रीन भी है और इसके अलावा इसके अंदर वाईफाई आपको दिया गया है और इसकी बैटरी जो है वो तकरीबन 300 शॉट जो है वो ले सकती है। इस कैमरे का फोटोग्राफी टेस्ट जो है वो आपको कैसा लगा है मुझे लाजमी कमेंट में बताइएगा। जो भी मैंने तस्वीरें बनाई हैं और जो मैंने एडिट की हैं उनमें मुझे लाजमी रेट कीजिएगा। तो जो भी मैंने तस्वीरें आज निकाली हैं वो विदाउट एडिट जो फोटोज हैं उनको लाजमी डाउनलोड कीजिएगा, जूम करके क्वालिटी को चेक कीजिएगा और उनको लाजमी एडिट करके मुझे सेंड कीजिएगा। अगर मुझे पसंद आएंगी तो मैं आपको वन क्लिक फिल्टर जो फ्री में दूंगा। आज की वीडियो गाइस यही थी कि अगली वीडियो तक के लिए बाय।